और जी कैसे हो? बजाज फिनसर्व से ओवरड्राफ्ट लेने का प्लान कर रहे हो? बिल्कुल लो, लेकिन लेने से पहले एक छोटा सा वीडियो जरूर देख लो जिससे आपको काफी क्लियरिटी मिलेगी कि ये ओवरड्राफ्ट आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। सबसे पहले जानते हैं कि ओवरड्राफ्ट होता क्या है। मान लीजिए कि आपको पैसे की जरूरत पड़ी और आप चाहते हैं कि वो पैसा मैं बैंक से लोन ले लूं, तो आप वो लोन दो तरह से ले सकते हैं, एक पर्सनल लोन और दूसरा ओवरड्राफ्ट। पर्सनल लोन क्या होता है, आप बैंक में गए, बैंक वाले से बोले मुझे पांच लाख रुपए की जरूरत है। बैंक वाला क्या करेगा, एज अ पर्सनल लोन वो पांच लाख रुपए आपके अकाउंट में पूरा का पूरा डाल देगा और उसी दिन, जिस दिन पांच लाख रुपए आपको लोन देगा, उसी दिन से पांच लाख रुपए पे इंटरेस्ट आप पे चालू हो जाएगा। वहीं ओवरड्राफ्ट में आप बैंक के पास जाते हैं और बोलते हैं कि मुझे पांच लाख रुपए की जरूरत है, लेकिन ओवरड्राफ्ट के रूप में, तो बैंक क्या करेगा, वो पांच लाख रुपए आपको देगा नहीं, पांच लाख रुपए का आपको एक लिमिट दे देगा। ओवरड्राफ्ट में एक लिमिट आपके पास आया, अभी पैसा आपके पास नहीं आया, एक लिमिट आया है, उसमें जैसे जैसे आप पैसे विड्रॉ करोगे उस पैसे पे आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा। मान लीजिए पांच लाख का लिमिट आपके पास आ गया और आपको चालीस हजार रुपए की आज जरूरत है, तो आप उसमें से चालीस हजार रुपए विड्रॉ करोगे और चालीस हजार पे ही आपको इंटरेस्ट बैंक को देना है। और इसकी सबसे अच्छी खासियत ये होती है कि मान लीजिए चालीस हजार आपने विड्रॉ कर लिया, खर्च कर लिया और दूसरे तीसरे दिन आपके पास कहीं से बीस हजार रुपए आ गए, तो आप बीस हजार रुपए अगर उसमें डाल देते हैं वापस, तो आप पे चालीस हजार पे इंटरेस्ट नहीं लगेगा, आपको बीस हजार पे भी इंटरेस्ट लगेगा। तो ये ओवरड्राफ्ट का एक अच्छा फैसिलिटी है और ऐसा ही ओवरड्राफ्ट बजाज फिनसर्व आपको देता है। और फटाफट जान लेते हैं बजाज फिनसर्व के ओवरड्राफ्ट के बारे में। बजाज फिनसर्व से आपको चालीस लाख तक का ओवरड्राफ्ट मिल सकता है, जो बारह महीने से लेकर चौरासी महीने यानी एक साल से लेकर सात सालों के लिए आपको मिलेगा। इस पे जो Interest rate Bajaj Finserv आपको लगाएगा वो लगाएगा इलेवन परसेंट पर एनम से लेकर थर्टी एट परसेंट पर एनम तक, यानी ग्यारह परसेंट से लेकर अड़तीस परसेंट तक आपको इंटरेस्ट इस पे देना पड़ सकता है, जितना पार्ट आप यूज करोगे। और ये इंटरेस्ट अगर पेमेंट करने में आप चूक जाते हो तो बजाज फिनसर्व आप पे बयालीस percent, forty two percent penal interest charge करता है, जो कि बहुत बड़ा अमाउंट है। जैसा कि हर लोन का प्रोसेसिंग फीस होता है, बजाज फिनसर्व भी इसका प्रोसेसिंग फीस चार्ज करता है, जो three point nine three percent plus taxes होता है। और मान लीजिए कि आपने सात सालों के लिए ओवरड्राफ्ट ले लिया और एक दो साल बाद आपको लगता है कि नहीं भाई ओवरड्राफ्ट की नहीं जरूरत है, इसे क्लोज कर देते हैं, तो बजाज फिनसर्व इसमें four point seven two percent force closure charges लगाएगा पूरे लोन अमाउंट पे। मान लीजिए कि आपने पांच लाख का लोन लिया है और यूज किया है चालीस हजार, तो चालीस हजार पे नहीं, पूरे पांच लाख पे four point seven two percent charge लगाएगा। तो लेने से पहले एक बार सोच जरूर ले। अब बात करते हैं मेन गेम का, जो बजाज फिनसर्व खेलता है लोगों के साथ ओवरड्राफ्ट के नाम पे। यहां पे बजाज फिनसर्व बोलता है कि मैं सात सालों के लिए ओवरड्राफ्ट आपको दे रहा हूं। अब आप क्या सोचोगे, सात सालों के लिए ओवरड्राफ्ट मुझे मिला है, यानी सात सालों तक मैं जितना पैसा डालूं उसमें मान लीजिए पांच लाख का लिया है तो पांच लाख तक मैं आप विड्रॉ करूंगा, जब मन करे डालूंगा, जब मन करे विड्रॉ करूंगा, जब मन करे डालूंगा, आप यही सोचोगे, लेकिन ऐसा नहीं होगा। यहां आप सिर्फ फर्स्ट एक साल, जो पहला साल होगा उसी में आप पूरा अमाउंट एज ओवरड्राफ्ट विड्रॉ कर सकते हो या डाल सकते हो, जैसे आपको यूज करना है एज ओवरड्राफ्ट कर सकते हो। उसके अगले साल से, दूसरे साल से आपको दूसरे साल से लेकर सातवें साल तक यानी छह सालों के लिए बजाज फिनसर्व इस ओवरड्राफ्ट को एज अ पर्सनल लोन कर देगा और हर महीने आपको ईएमआई पे करना पड़ेगा जितना आपने यूज किया है। ईएमआई ऑटोमेटिक कटने लगेगा, अगर आप पे नहीं करते हैं तो आप पे पेनाल्टी लगेगा और चार्जेस लगेंगे। क्लियर नहीं हुआ? इसको ऐसे समझते हैं। मान लीजिए आपने पांच लाख रुपए का ओवरड्राफ्ट लिया है सात सालों के लिए, एक साल तक पहला साल पहला साल जो रहेगा उसमें आप पांच लाख में जितना पैसा निकालना है निकाल सकते हैं पांच लाख तक, और उसको जब चाहे डाल सकते हैं। हो गया। अब जब दूसरे साल में आप जाओगे तो दूसरे साल में छह सालों में, छह सालों में कितना, पांच लाख को छह सालों यानी बहत्तर महीनों में एज अ इक्वल ईएमआई में कन्वर्ट कर देंगे। अब जैसे दूसरे साल में पहला महीना खत्म होगा तो आपका जो ओवरड्राफ्ट लिमिट पांच लाख रुपए का था वो पांच लाख का नहीं रह जाएगा। अब दूसरे साल में पहला महीना जैसे जाएगा तो आपका जो ओवरड्राफ्ट लिमिट है वो पांच लाख का नहीं रह जाएगा, उस, उसमें से माइनस हो जाएगा छह हजार नौ सौ चौवालीस रुपए और आपका जो ओवरड्राफ्ट लिमिट बच जाएगा वो बचेगा चार लाख तिरानवे हजार। और इसी तरह हर महीने आपका ओवरड्राफ्ट लिमिट कम करते जाएंगे वो लोग और लास्ट में ओवरड्राफ्ट लिमिट खत्म कर देंगे सात सालों में। तो ऐसा जैसे कि बजाज फिनसर्व आपको बोल रहा है कि हम मैं आपको सात सालों के लिए ओवरड्राफ्ट दे रहा हूं, तो सात सालों के लिए आपको ओवरड्राफ्ट नहीं दे रहा, ओवरड्राफ्ट आपको एक सालों के लिए दे रहा है, बाकी छह सालों के लिए आपको पर्सनल लोन दिया जा रहा है। तो यानी ओवरड्राफ्ट के आर पे आप पे पर्सनल लोन थोपा जा रहा है, तो इसको ध्यान से देखें और जब भी ओवरड्राफ्ट लेने जाए तो सारे क्वेरी पूछे बजाज फिनसर्व से, उसके बाद ही आप वहां से ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी लें। और बजाज फिनसर्व का ओवरड्राफ्ट आपके लिए अच्छा है कि खराब है, कैसा है, इसके लिए आप ये वीडियो जरूर देख लें, ये आपको काफी हेल्प करेगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।